हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, सीरियल Ghum hai kisikeypyarmain न्यू वीक स्टोरी के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि ये वीक जो है काफ़ी ज़्यादा शानदार होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर फाइनली अब चौहान निवास की किचकिच और लड़ाई झगड़ों से आपको थोड़ा सा छुटकारा मिलेगा और स्टोरी जो है चौहान निवास से बाहर निकलने वाली है। और सही के हालात कुछ ऐसे हो जाने वाले हैं कि अब पुलकित के बस की बात नहीं है, बड़े से बड़े डॉक्टर के बस की बात नहीं है, अब उसे एक स्पेशल डॉक्टर को बुलाना पड़ेगा अगर उसका इलाज करना है तो। जानेंगे इन सभी चीज़ों के बारे में, लेकिन आपको पता है कि न्यू वीक स्टोरी की बात कर रहे हैं तो स्टार्ट तो हमें मंडे से ही करना होगा। मंडे ट्यूसडे की बात करते हैं एंड फिर चलते हैं आगे की ओर फटाफट से। तो आइए दोस्तों बात करते हैं मंडे एपिसोड के बारे में। तो आपको पता है कि यहाँ पर मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक तरफ सई का सीन, दूसरी तरफ चौहान निवास का सीन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक तरफ तो सम्राट बैंड बजाते हुए नजर आएगा विराट की, पत्रलेखा की, एंड आपस में ही वो लोग लड़ते हुए नजर आएंगे। दूसरी तरफ पुलकित को समझ में आ गया है कि भाई सिचुएशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है एंड सई को जो है तुरंत ही ऑपरेशन थिएटर में जो है सर्जरी वाले रूम में जो है शिफ्ट करना पड़ेगा, क्योंकि सई के सर से जो है काफ़ी ज़्यादा खून जो है बह चुका है। एंड ये सीन आपने देखा भी होगा, काफ़ी इमोशनल भी आप लोग हुए होंगे। एंड यहाँ पर सई को बहुत ज़्यादा सिचुएशन उसकी क्रिटिकल हो गई है। फाइनली ये लड़ाई तो चौहान निवास की कहीं थमने वाली है नहीं, तो इसके लिए अब सीरियल्स के मेकर्स ने क्या किया है कि पुलकित को बोला है कि भाई पुलकित तुम ही कॉल कर दो घर के अंदर ताकि लड़ाई शांत हो जाए। तो ऐसे में यहाँ पर जब चौहान निवास में सम्राट और विराट भिड़ चुके हैं, पत्रलेखा फंस चुकी है, बीच में घर वाले सारे उलझ चुके हैं, तब एक फ़ोन कॉल जो है पूरी तरीके से कहानी को पलट देने वाला है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सम्राट के पास कॉल आता है या फिर किसी अलग मेंबर के पास आता है, मैं ये कंफर्मेशन नहीं दे रहा हूँ, बट I hope अगर इंटरेस्टिंग बनाना है सीरियल को तो कॉल सम्राट के पास ही जाना चाहिए, क्योंकि सम्राट के पास मान लीजिए अगर कॉल जाता है तो यहाँ पर पुलकित उसे कहने वाला है कि सम्राट मैं विराट को फ़ोन नहीं कर सकता था क्योंकि विराट इस लायक नहीं है और घर में किसी और को फ़ोन करना मैंने ठीक नहीं समझा, सब पैनिक हो जाएंगे, इसलिए मैं तुम्हें फ़ोन कर रहा हूं। तो ऐसे में सम्राट पूछेगा कि सही क्या तुम्हारे पास है, तो वो कहेगा कि सही मेरे पास नहीं है, सही हॉस्पिटल में पहुंच गई है। तो ऐसे में यहाँ पर सम्राट और सभी घर वाले बहुत ही हैरान हो जाएंगे, शॉक्ड हो जाएंगे। और ऐसे में यहाँ पर अश्विनी, सम्राट और सभी सही के चाहने वाले जो हैं हॉस्पिटल की ओर दौड़ पड़ने वाले हैं, क्योंकि घर में बप्पा भी है, घर पर अकेला बप्पा को भी नहीं छोड़ा जा सकता एंड कुछ लोग वहीं पर रुकने भी वाले हैं। तो ऐसे में दोस्तों सभी घर वाले जो हैं भागने वाले हैं हॉस्पिटल की ओर, क्योंकि सई को सभी की प्यारी है सई और सभी को सई की बहुत ज़्यादा चिंता है। और सई के दोस्त जो हैं वहाँ पर पहले से ही उसकी ढाल बनकर वहाँ पर खड़े हैं। ऐसे में दोस्तों बहुत से लोग वहाँ पर हॉस्पिटल पहुँचने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर विराट आपको कुछ लेट होता हुआ नजर आ सकता है। ऐसे में दोस्तों यहाँ पर जब वो लोग वहाँ पर पहुंचेंगे तो सई की सिचुएशन के बारे में जैसे उन्हें पता चलेगा, वाकई में उनकी सिचुएशन जो है बहुत ख़राब हो जाएगी, क्योंकि उन्हें पता चलेगा कि सई की सिचुएशन छोटा मोटा कोई उसका एक्सीडेंट नहीं हुआ, छोटी मोटी चोट नहीं लगी है, वाकई में कंडीशन बहुत क्रिटिकल है।
ऐसे में जब यहाँ पर विराट की वहाँ पर मौजूदगी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी बड़ा एक्शन लेने से पहले डॉक्टर को जो है लीगल गार्जियन जो है उनके सिग्नेचर चाहिए होते हैं, उनसे फॉर्म फिल करवाना होता है। एंड सम्राट ये काम नहीं कर सकता एंड सही की जो रिलेटिव है वो ये काम नहीं कर सकते। यहाँ पर जरूरत है तो विराट की, और विराट यहाँ पर पता नहीं पहुँच नहीं पाया है और पहुँच भी गया है तो यहाँ पर सही के दोस्तों ने उसका रास्ता रोक लिया है, क्योंकि आप सही के मिलने के लायक नहीं है, वो ये सब बोलकर उन्हें रोकने वाले हैं। फाइनली यहाँ पर विराट आने वाला है, साइन करने वाला है, रोने वाला है। अश्विनी को संभाल पाना बहुत मुश्किल होने वाला है। एंड ऑन लोकेशन कुछ वीडियोज आए हैं, आपने देखे होंगे, जहां पर देवी ताई फुल ऑन बैंड बजाते हुए नजर आई है विराट के। एंड देवी ताई का एक रौद्र अवतार आपको यहां पर देखने को मिल सकता है। वो सबको यहां पर बताते हुए नजर आएगी कि आखिरकार बच्चे वो सारे हैं, बेवकूफ़ वो सारे हैं, देवी ताई नहीं। और यहाँ पर सम्राट जो है वो भी खटिया खड़ी करते हुए नजर आएगा विराट और सई के नापसंद करने वाले लोगों की, क्योंकि यहाँ पर विराट को समझ में आ जाएगा कि अब मेरे से बहुत बड़ी गलती हो चुकी है। ऐसे में दोस्तों यहाँ पर जैसे ही सही की कंडीशन के बारे में अपडेट आएगी तो विराट बहुत ही हड़बड़ा जाएगा एंड यहाँ पर सही की सिचुएशन बहुत क्रिटिकल हो जाने वाली है। यहाँ पर सही को ब्लड की जरूरत भी पड़ने वाली है, जिसका इंतजाम भी विराट ही करने वाला है और अश्विनी को संभाल पाना भी यहाँ बहुत मुश्किल होगा। फाइनली दोस्तों ये तो आपको दो तीन दिन ऐसे ही देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर लड़ाई भी होने वाली है आपस में, उनकी सम्राट की भी होने वाली है विराट से, और ये आपस में भी लड़ने वाले हैं। तो ये सीन आपको दो से तीन दिन तक देखने को मिल सकता है, जब सही स्क्रीन पर आपको नहीं देखने को मिलेगी, सिर्फ बेड पर ही देखने को मिलेगी। और यहाँ पर दोस्तों सही का इलाज जो है वो और कोई नहीं बल्कि पुलकित खुद अपने हाथों से करते हुए आपको नजर आने वाला है। इसी के साथ ही दोस्तों सही की कंडीशन भी बहुत क्रिटिकल यहाँ पर होने वाली है। इसी के साथ ही दोस्तों एक खास मोमेंट आपके लिए इन सभी चीज़ों में ये हो सकता है कि यहाँ पर विराट के मसले में एक बार फिर से पत्रलेखा जो है हॉस्पिटल में भी अपनी टांग अड़ाते हुए नजर आए और यहाँ पर कुछ ना कुछ ताने मारते हुए, कुछ ना कुछ टॉन्ट कसते हुए नजर आए। एंड यहाँ पर जो है सम्राट पीछे नहीं हटने वाला है और सम्राट उन दोनों को वाकई में समझाने वाला है कि तुम दोनों बहुत आगे निकल चुके हो अपनी गलतियों से एंड तुम्हें वापस लौटना ही होगा, वरना बहुत देरी हो जाएगी। एंड यहाँ पर वैसे भी सम्राट जो है विराट को ही मानता है, इन सभी चीज़ों का जिम्मेदार जो सही के साथ हुआ है, तो विराट यहाँ पर पूरी तरीके से फंस चुका है। फाइनली दोस्तों यहाँ पर सही की जो सिचुएशन है उसमें बहुत सुधार आने वाला है एंड यहाँ पर सही की सिचुएशन जो है अंडर कंट्रोल में आ जाने वाली है बहुत मशक्कत के बाद। ऐसे में पुलकित वापस ऑपरेशन थिएटर से लौटने वाला है, तो यहाँ पर सभी लोग उसके पास जाने वाले और पूछेंगे कि आखिरकार क्या है, सही की सिचुएशन कैसी है, तो वो सही को के बारे में कहेंगे कि उसे नॉर्मल रूम में शिफ्ट कर दिया गया है एंड आप लोग अब चिंता मत कीजिए, वो खतरे से बाहर है। ऐसे में यहाँ पर विराट मिलने की कोशिश करेगा सही से, लेकिन पुलकित जो है वो कह देगा कि कोई ज़रूरत नहीं है जाने की, तुम इसके लायक नहीं हो, क्योंकि जो कुछ हुआ है ये तुम्हारी वजह से हुआ है। यहाँ पर पुलकित तो बहुत लंबा चौड़ा ज्ञान देते हुए नजर आएगा विराट को एंड विराट भी यहाँ पर उसे तुरंत जवाब देते हुए नजर आएगा। फाइनली दोस्तों यहाँ पर सही को होश तो आ गया है, सभी घर वाले उससे मिल भी चुके हैं एंड ये कैसे मिलना मिलाना होगा, रोना धोना होगा, I think मुझे नहीं लगता कि आपको बताने की जरूरत है, वीडियो खिंच जाएगा काफ़ी ज़्यादा अगर मैं बातें बताने लग जाऊँगा कि क्या इमोशनल बातें उनके बीच में होगी।
फाइनली दोस्तों सभी फैमिली मेंबर वहां से मिल जाएंगे एंड विराट ने यह डिसाइड कर रखा कि मैं सही से नहीं मिलूंगा, लेकिन वो खुद को कंट्रोल भी नहीं कर पाएगा एंड वो सही से मिलने भी यहाँ पर जाने वाला है। पर यहाँ पर सिचुएशन तो ऐसी है कि सही से सारे घर वाले मिल चुके हैं, विराट मिल चुका है, इमोशनल बातें हो चुकी है, लेकिन सही ने एक शब्द भी नहीं बोला है, सही ने कुछ रिएक्ट नहीं किया है। चिंता की बात यह है कि सही के दिमाग पर इस चोट का बहुत बुरा असर हुआ है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में यहाँ पर आपको I think इस वीक तो इतना ही कुछ देखने को मिलेगा क्योंकि इस सीरियल की स्टोरी बहुत स्लो है। लेकिन मैं आपको स्पेशल डॉक्टर के बारे में बता देता हूँ कि क्या सीन है मेमोरी लॉस वाला और जो भी है ये। तो दोस्तों मैं आपको ये बात बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर सही के लिए एक स्पेशल डॉक्टर बुलाया जाएगा उसके दिमाग के जो संतुलन है उसको चेक करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर सही जो है किसी बात पर कुछ रिएक्ट नहीं कर रही है, ना लड़ रही है, ना झगड़ रही है, ना हंस रही है, ना रो रही है। ऐसे में यहाँ पर स्पेशल डॉक्टर आने वाले हैं एंड सही से काफ़ी ज़्यादा वो काउंसलिंग करने वाले हैं सही की एंड उनकी सिचुएशन के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। पर दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि ये मेमोरी लॉस वाला यहाँ पर I think case नहीं होने वाला है सीरियल के अंदर। ये सही को एक सदमा लगा है जिसके कारण से वो कुछ रिएक्ट नहीं कर पा रही है and I think memory loss यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगा हमें सीरियल के अंदर। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सही की सिचुएशन बहुत क्रिटिकल होने वाली है एंड सदमा उसे इतना खतरनाक लगा है और इसके बाद भी बहुत कुछ है जब सही चौहान निवास में लौटने वाली है। तो सीरियल आने वाले वीक में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि काफ़ी बड़े ट्विस्ट आपको देखने को मिलेंगे, काफ़ी हंगामा है सही के दोस्त करने वाले हैं एंड काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। दोस्तों आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड है इन पूरे सीन के लिए, सीरियल Ghum hai kisikey pyaar main को देखने के लिए। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। आपका कोई भी सवाल instagram पर शेयर कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट लगातार मैं आपको यहाँ पर पहुँचाता रहता हूँ। मैं अगली वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए thank you दोस्तों।